नमस्कार दोस्तों, Apka Pashu में आपका स्वागत है। एक काफ़ स्टार्टर कैसे बनाया जाता है, उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स कौन-कौन से होते हैं और वो इंग्रेडिएंट्स किस मात्रा में मिलाए जाते हैं, आज हम चर्चा करने वाले हैं इस चीज़ के ऊपर। बहुत ही डिमांडेड वीडियो है न्यूट्रिशन के ऊपर, काफ़ी लंबे समय बाद हम ये वीडियो बना रहे हैं। उम्मीद करते हैं आपको ज़रूर पसंद आएगी। रिक्वेस्ट एक ही है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि इस चैनल पर आने वाली इस तरीके की वीडियोस आप तक टाइम टू टाइम आती रहे और, और भी किसानों तक ये वीडियोस पहुंच सके। उसके लिए वीडियोस को लाइक और शेयर ज़रूर करें जिससे कि आपका सपोर्ट हमें भी मिल सके। तो चलिए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये बता देना चाहता हूँ कि किसी भी तरीके के न्यूट्रिशन के मामले में, या फिर आप दूसरे शब्दों में कह लीजिए किसी भी तरीके की डाइट को तैयार करने के लिए एक हमेशा स्पेशलिस्ट की ज़रूरत होती है। उसका मैं रीज़न आपको बताता हूँ। एक्चुअल में क्या होता है दोस्तों, हम एक डाइट के थ्रू एक शरीर को, चाहे वो पशु का हो चाहे वो इंसान का हो, उस शरीर को मिलने वाली ज़रूरी चीज़ों को पूरा करने के लिए हम एक डाइट तैयार करते हैं। जैसे कि यहाँ पर अगर हम पशु की बात कर रहे हैं तो पशु के शरीर को energy, protein, vitamins, fat, fibre, calcium, minerals और बहुत सारी चीज़ें चाहिए होती है। तो उन सभी चीज़ों को किस मात्रा में किस चीज़ से निकाला जाए, इसके लिए बहुत सी परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशंस बनती है। एग्जाम्पल के तौर पे आप मान लीजिए अगर एक पशु को चार किलो ड्राई मैटर चाहिए तो वो ड्राई मैटर ज़रूरी नहीं है कि वो कंसंट्रेट से ही आए। वो ड्राई मैटर कंसंट्रेट्स के अलावा ग्रीन फॉडर में से भी आ सकता है, स्ट्रॉ में से भी आ सकता है, और वो कितना कितना है। अब वो कंसंट्रेट्स, ग्रीन फॉडर और स्ट्रॉज में भी अलग-अलग मात्रा होती है। मान लीजिए आप ग्रीन फॉडर जो उसको दे रहे हैं मेज़ का दे रहे हैं तो उसमें ड्राई मैटर की मात्रा कुछ और होगी, और अगर आप ग्रीन फॉडर मेज़ की ना होकर किसी और की सोरगम वगैरह की दे, दे रहे हैं तो हो सकता है उसमें ड्राई मैटर कुछ और हो। तो बहुत सारे परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशंस बनते हैं जो कि एक न्यूट्रिशन ये समझ सकता है कि इस शरीर को इतनी एनर्जी, इतना प्रोटीन, इतना कैल्शियम, फास्फोरस, बाकी सब चीज़ें देने के लिए मेरे पास क्या-क्या ऑप्शंस अवेलेबल है। तो उन ऑप्शंस में से क्या-क्या चीज़ें सस्ती है या फिर क्या-क्या चीज़ें ज़्यादा अच्छी हैं, उन चीज़ों को मिलाकर एक प्रॉपर डाइट तैयार की जाती है। तो सबसे पहले तो मेरा सजेशन आपसे यही है कि किसी भी डाइट को आप किसी के कहने से फॉलो मत कीजिए, हमेशा एक न्यूट्रिशनिस्ट या एक वेटनेरियन की सलाह लीजिए जो कि आपको फॉर्मुलेट करके बताएगा कि इस इस मात्रा में ये चीज़ देंगे तो इससे इतनी एनर्जी एक पशु को मिल सकती है, इतना कैल्शियम मिलेगा, इतना फॉस्फोरस, और उनको लेके जो डाइट तैयार होती है वो होती है एक साइंटिफिक डाइट जो कि वर्ल्ड वाइड प्रूव होती है।
और यही रीज़न है दोस्तों कि आप वीडियोस अगर आप देखेंगे यूट्यूब पे या और भी कहीं आप किसी से भी पूछेंगे तो आपको हमेशा फॉर्मूलेशन अलग-अलग ही मिलती है। किसी में मेज़ की मात्रा यानी मक्के की मात्रा कुछ और होगी, किसी में डीसीपी डला होगा, किसी में खल, किसी किसी में खल सोयाबीन की डली होगी, किसी में कुछ, किसी में कुछ, और वो फिर भी काम करता है। उसका रीज़न दोस्तों यही है जो मैंने अभी आपको बताया। एक्चुअल में हमें एक पशु को उसकी बॉडी की रिक्वायरमेंट्स पूरी करनी है, तो वो अगर हम सोयाबीन के थ्रू दे सकते हैं तो वो भी कर सकते हैं, राइट। अगर हम उसकी जगह मेज़ की जगह हम सोरघम देकर दे सकते हैं तो वो भी कर सकते हैं। तो हमें उसकी बस बॉडी की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करना है और वो चीज़ एक न्यूट्रिशनिस्ट बखूबी समझता है। तो दोस्तों ये एक साइंटिफिक फॉर्मूलेशन है जो कि वर्ल्ड वाइड प्रूव होती है। अब ज़रूरी नहीं कि इसी साइंटिफिक फॉर्मूलेशन से ही आपको मतलब हर फार्म पे या हर जगह डाइट मिलेगी, बट एक काफ स्टार्टर बनवाने के लिए ये फॉर्मूलेशन भी आप बेझिझक बिना डाउट के यूज़ कर सकते हैं। तो एक मान लीजिए आप 100 किलो की डाइट तैयार कर रहे हैं जो कि आपको मान लीजिए 8 या 10 या 12 या 15 पशुओं को कितनों को भी देनी है। आप अभी सिर्फ मात्रा पे फोकस कीजिए, आपको 100 किलो की टोटल डाइट बनानी है। तो उसके अंदर इस फॉर्मूलेशन के हिसाब से आप 43 केजी यानी 43 किलो मक्का यानी मेज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। आपके पास अगर डायरी या पेन है तो आप उसे नोट भी कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप स्क्रीनशॉट लेकर बाद में सेव भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप साढ़े दस किलो सरसों का खल इस्तेमाल कर सकते हैं। 10 किलो आप चोकर का यूज़ कीजिए। चोकर आप समझते ही हैं, जो गेहूं होता है या किसी और भी चीज़ का, जब उसको उसके छिलके से लग कर आ जाता है तो जो छिलका होता है उस छिलकों को चोकर कहते हैं। तो ये 10 किलो चोकर यूज़ कर सकते हैं इस डाइट के अंदर। सोया डीओसी की मात्रा आप 27 किलो रख सकते हैं। मोलेसिस जिसे कि शीरा भी कहते हैं 4.3 केजी यानी 4.3 किलो यानी कि 4300 ग्राम, 4 किलो 300 ग्राम आप रख सकते हैं। नमक की मात्रा आप आधा किलो रखिए। इसके अलावा कैल्शियम पाउडर की मात्रा आप 1.5 किलो रखिए। डीसीपी की मात्रा 1.2 किलो रखिए। मिनरल मिक्सचर की मात्रा 1.2 किलो रख सकते हैं।
0.4 किलो यानी 400 ग्राम ट्रेस मिनरल यूज़ कीजिए। 0.2 किलो यानी 200 ग्राम टॉक्सिन बाइंडर यूज़ कीजिए। 0.2 किलो यानी कि 200 ग्राम खमीर यानी कि यीस्ट यूज़ कीजिए।
अब अगर आप इसको पूरा टोटल करेंगे तो आपको 100 किलो इसका टोटल मिलेगा, जिसका मतलब है ये सब कुछ इस मात्रा में अगर आप मिलाएंगे तो आपके पास एक डाइट जो तैयार होगी वो 100 किलो की तैयार होगी। अब आप इसको डिवाइड कर सकते हैं जितने भी पशु आपके पास है उसमें, और हर पशु को आपको कितनी मात्रा देनी है वो मात्रा आपके पास तय होनी चाहिए। ना तो आपको उस मात्रा से ज़्यादा दें ना ही उस मात्रा से कम दें, एक बैलेंस डाइट आपको देनी है।
अब वो बैलेंस डाइट होनी कितनी चाहिए, कितनी मात्रा में आपको देना चाहिए, उसके लिए एक अलग से वीडियो बनाई जा सकती है। अगर आप चाहते हैं उस चीज़ पे एक अलग वीडियो बने तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपके लिए वो वीडियो भी बनाऊंगा। इसके अलावा अभी और भी बहुत सारी चीज़ें होती है, जैसे कि मैंने आपको बताया कि फॉर्मूलेशन बहुत ही तरीके से बन सकती है। यही चीज़ अगर आप देखें तो हो सकता है आपको किसी दूसरी वीडियो में किसी और तरीके से बना के बताई हो, बट अल्टीमेटली इन चीज़ों से जो भी प्रोटीन, विटामिन, कैल्शियम, फाइबर, जो भी चीज़ें एक पशु को देनी है वो चीज़ सबसे मेन होती है। वो ध्यान में रखना कि वो चीज़ें जो है अगर इस डाइट से सबको मिल रही है तो हो सकता है वो चीज़ें किसी और डाइट से भी सबको मिल रही हो, तो यही सोचकर एक दूसरी डाइट भी बनाई जा सकती है। अब आपके लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप चाहते हैं कि यही डाइट जो कि एक साइंटिफिक फॉर्मुलेशन से तैयार की गई है, अगर आप चाहते हैं कि आप घर पे भी एक सिंपल काफ स्टार्टर बना सकें तो उसके लिए भी हम एक वीडियो बना सकते हैं। बट अगर आप हमें कमेंट्स में बताएंगे दोस्तों, तभी मैं उस वीडियो पे काम करूंगा। बाकी आपको अपने डेरी फार्म के लिए अच्छे दुधारू पशु चाहिए तो हमें नीचे लिखे नंबर पर संपर्क करें। हम ऑलरेडी बहुत से पशु भेज चुके हैं भारत के बहुत से राज्यों में। आप इस प्लेलिस्ट पर सुन सकते हैं हमारे कस्टमर्स की जुबानी कि उनका हमारे साथ एक्सपीरियंस कैसा रहा। और इस वीडियो को आप जितना लाइक और शेयर करेंगे और किसानों तक भी पहुंचेगी और ज़रूरतमंद किसानों तक ये वीडियोस पहुंचेगी, जिससे कि इस वीडियो की भी रीच बढ़ेगी, हमें भी सपोर्ट मिलेगा। और चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि इस चैनल पर इसी तरीके से dairy farming related tips, knowledge और ट्रेनिंग वाली वीडियोस हम बनाते ही रहते हैं। कमेंट्स में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिए और किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए ये भी ज़रूर लिखिए। तो मैं अमनदीप सिंह Apka Pashu की टीम से मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।